नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है Tech Reborn यूट्यूब चैनल में। तो सैमसंग की तरफ से एक शानदार खबर निकल के सामने आ रही है। सैमसंग A51 जो एक मिड रेंज स्मार्टफोन है सैमसंग का, वो काफ़ी पॉपुलराइज हुआ है इंडिया में और सैमसंग ने भी काफ़ी अच्छे यूनिट सेल किए A51 के। तो उसका सक्सेसर A51s process में है, साथ ही में A71 का सक्सेसर A71s भी आने वाला है, लेकिन इस वीडियो में हम A51s को डिस्कस करेंगे। तो दोनों ही smartphones A51s and A71s को N F C, forum and WiFi alliance पे ऑलरेडी स्पॉट किया गया था, लेकिन अभी गीक बेंच लिस्टिंग पे भी ये दोनों स्मार्टफोन्स को स्पॉट किया गया है। तो अगर हम मॉडल नंबर की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो A51s का स्कोर की अगर हम बात करें तो सिंगल कोर पे 624 स्कोर आया हुआ है एंड मल्टी कोर पे जो स्कोर आया है वो 1924 है। तो स्कोर्स काफ़ी अच्छे हैं। प्रोसेसर की अगर हम बात करें तो स्नैपड्रैगन होने वाला है। फाइनली सैमसंग क्वालकॉम की तरफ जा रहा है। हमने A50, A50s, A51, M31 ये सभी स्मार्टफोन्स में देखा था कि सैमसंग ने यूज़ किया है एक्सिनॉस 9611 जो इतना पावरफुल नहीं है, लेकिन A51s में हमें स्नैपड्रैगन 765 देखने को मिलने वाला है। आप यहाँ पे रैम देख सकते हो, सिक्स जी बी रैम कैपेसिटी दिखा रहा है। एंड्रॉयड 10 भी हम यहाँ पे देख सकते हो। अभी इतने न्यूज़ सामने आई हुई है गीक बेंच लिस्टिंग से, लेकिन हम थोड़े और चेंजेस एक्सपेक्ट कर सकते हैं A51s में as compare to A51। अगर हम प्राइसिंग की बात करें तो अभी A51 का बेस वेरिएंट 25,000 में सेल हो रहा है, तो A51s के हम प्राइसिंग एक्सपेक्ट कर सकते हैं somewhere around 27,000 to 28,000 Indian rupees. ये डायरेक्टली दोस्तों कम्पीट करेगा वन प्लस नॉर्ड से। दोनों ही दोनों ही स्मार्टफोन्स में हमें स्नैपड्रैगन 765 का प्रोसेसर देखने को मिलने वाला है एंड सैमसंग का ये मिड रेंज सेगमेंट होगा तो ये काफ़ी अच्छा होने वाला है। ए सीरीज़ दोस्तों हमेशा से ही सैमसंग का बढ़िया रहा है, तो ये डायरेक्टली कम्पीट करेगा वन प्लस नॉर्ड से। अगर सैमसंग इसकी प्राइसिंग सही कर दे तो नो डाउट सैमसंग का A51s काफ़ी ज़्यादा सेल आउट होने वाला है। आपको क्या लगता है, आपके क्या थॉट्स है A51s को लेकर? आप नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट कर दीजिए। तो ओके गाइस, अगर आपकी वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही में नोटिफिकेशन आइकॉन को भी प्रेस कर दीजिए।